हेलो दोस्तों, आज से कुछ हफ्तों पहले पैसिफिक ओशन में फेनिक्स आइलैंड के आसपास transparentoctopus दिखाई दिया था। इस transparentoctopus की वीडियो शूट की थी स्कमिट ओशन इंस्टीट्यूट के मरीन साइंटिस्टों ने। ये इतना अट्रैक्टिव और इंटरेस्टिंग टॉपिक साइंटिस्टों के लिए इसीलिए है क्योंकि ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट तो है ही है, पर ये ऑक्टोपस की स्पीसीज़ इतनी आसानी से पाई नहीं जाती क्योंकि ये ओशन के सरफेस से सात से दस हज़ार फीट नीचे रहती है, जहाँ इंसान तो क्या लाइट भी नहीं पहुँच पाती। इस glass octopus का साइंटिफिक नेम है वेट्रोडेलना रिचार्डी। काफ़ी कॉम्प्लेक्स नाम है, पर ये मेनली ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल प्लेस में पाए जाते हैं। वैसे तो इस स्पीसीज़ की डिस्कवरी 1980 में हुई थी, यानी कि 102 साल पहले, मगर इतने डीप वाटर में रहते हैं कि इनकी स्टडी करना बहुत मुश्किल हो जाता है। साइंटिस्ट glass octopus की जो स्टडी है, आपको थोड़ा शौक लगेगा जान के कि ये जो इस ऑक्टोपस के शिकारी होते हैं यानी प्रेडेटर होते हैं, उनके स्टमक से कुछ हिस्सा निकाल के इनकी स्टडी की जाती है। glass octopus काफ़ी अमेजिंग मैरीन एनिमल है क्योंकि कुछ स्पीसीज में आते हैं जिन्होंने अपने आप को इतना इवॉल्व किया है इतने हार्श कंडीशन में रहने के लिए। दोस्तों, अब थोड़ा बात कर लेते हैं इस ऑक्टोपस की ट्रांसपेरेंसी और कुछ अदर इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में जो इसको बिल्कुल अलग बनाती है अदर ऑक्टोपस की स्पीसीज से। ओशन का वाटर काफ़ी क्रिस्टल एंड क्लियर होता है, जिस वजह से इन ऑक्टोपस के शिकारी इनको आराम से देख सकते हैं। तो इवोल्यूशन के दौरान इन ऑक्टोपस की जो स्किन होती है, इनमें जो पिगमेंट होते हैं जिनको डिफरेंट कलर प्रोड्यूस करते हैं, इन्होंने वो पिगमेंट लॉस कर दिए। इनकी ट्रांसपेरेंसी की वजह से शिकारी इनको देख नहीं पाते और ये आराम से अपना शिकार भी कर सकते हैं। हालांकि glass octopus अपनी बॉडी का कलर चेंज नहीं कर सकता क्योंकि इन्होंने हर सेल और पिगमेंट जो हेल्प करते हैं इनको कलर चेंज करने में, एवोल्यूशन के दौरान उन्होंने लॉस कर दिए। और अदर ऑक्टोपस की स्पीसीज़ की बात करें तो ये four four to ten second में अपनी पूरी स्किन कलर चेंज कर सकते हैं अपने एनवायरनमेंट के हिसाब से। पर हैरानी की बात तो ये है कि ये इतनी जल्दी अपनी स्किन कलर कैसे चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, इनकी स्किन में बहुत सारे सेल्स होते हैं जिनको कहते हैं क्रोमोटोफोर। इन क्रोमोटोफोर के सेल में बहुत सारे पिगमेंट्स होते हैं जैसे ब्राउन, रेड, ब्लू, जो हेल्प करते हैं जल्दी से कलर चेंज करने में उनकी स्किन के। इस कलर चेंज की वजह से ये शिकारी से भी बच सकते हैं और अपने शिकार को भी आराम से पकड़ सकते हैं। डिफरेंट स्पीसीज़ ने अपने आप को डिफरेंट तरीके से इवॉल्व किया है अपने इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, ताकि वो अच्छे से सर्वाइव कर सके। transparentoctopus में सिर्फ उनकी आइज़ और ऑप्टिक नर्व और डाइजेस्टिव ग्लैंड ही सिर्फ विजिबल होता है। ऑक्टोपस की जो एवरेज लाइफ स्पैन होती है वो दो से पाँच साल तक होती है। तीन लाख टन ऑक्टोपस इंपोर्ट होते हैं हर साल। इसमें से two third octopus Asian countries में इंपोर्ट किया जाते हैं, जैसे कि चाइना, जापान, साउथ कोरिया और कुछ यूरोपियन कंट्रीज़ में भी, जैसे स्पेन और इटली में। और हाँ, एक फैक्ट की बात तो बताना भूल गया, ये दोस्तों ये जो ऑक्टोपस होते हैं वो तीस करोड़ साल से रह रहे हैं इस धरती पे। आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर देना। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।